अब गैस सिलेंडर के लिए ऑनलाइन भुकतान रसोई गैस या लपीजी सिलेंडर की बुकिंग के वक्त ही अब भुकता उसके लिए ऑनलाइन भुकतान कर सकेंगे पैट्रोलियम मंतरी धर्मेंदर प्रधान ने इस सुविधा की शुरुवात की प्रधान ने ट्विट किया कि उब भुकताओं की सुविधा पारदर्शिता और कैशलेस लेंदेन के उद्देश से रसोई गेस रिफिल के लिए अब ऑनलाइन भुकतान सेवाश शुरू की गई है इससे पहले रसोई गेस ऑनलाइन भुक कराने की सुविधा तेल विपटन कमपनियों जैसे इंडियन ओईल, हिंदुस्तान पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम के लिए ही थी और उब भुकताओं को दुकान पर या सिलेंडर के आपूर्ती होने पर नगत भुकतान करना पड़ता था इंटरनेट के जरीए फैलरा भारत में आयस का नेटवर्क महराष्ट के आतंगवाद निरोदक दस्ते ने सुईकार किया कि करीब एक दरजन राज्यों में आतंगवादी संगठन आयस ने सोशल मीडिया और इंटरनेट साइट्स के जरीए अपना जाल बिछा रखा है जाज के बाद महराष्ट एटीएस ने बताया कि आतंगवादी विचारों को बढ़ावा देने वाली चूरेणों वेबसाइटों को बंद किया गया है महराष्ट एटीएस के प्रमुक विवेक फंसालकर ने कहा कि महराष्ट सही देश के 10 से 12 राज्यों में आयस का प्रभाव देखा गया है पुलिस ने ऐसी साइटे बंद की है जिसका इस्तमाल यूओ को आयस का समर्थक बनाने के लिए किया जाता है उन्होंने कहा कि हमें आयस को समाज में निश्प्रभावी करने के लिए कटर पंथियों की पहचान वह निगरानी करने में कड़ी महनत करनी होगी आयस के प्रभाव का मुकावला करने के लिए एटीएस ने ऑनलाइन रणनीती का इस्तमाल करने का फैसला किया है मुलायम सिंग को राम भक्तों पर फाइरिंग करवाने का अफसोस समाचवादी पाइटी के प्रमुक मुलायम सिंग यादो को निर्दोश राम भक्त कार सेवकों पर गोली चलवाने का दुख है उन्होंने कहा कि बाबरी मस्जित को बचाना बहुत जरूरी था अगर और भी जाने जाती तब भी मह धर्मस्थल को बचाते उन्होंने कहा कि इसी वजह से बाद में मैंने नेतिकता के आधार पर इस्तिफा दे दिया था मुलायम सिंग ने लकनों में ये बाद सपानेता करपुरी ठाकुर की जैनती के मौके पर पार्टी कारयाले में आयजिस समारों में कही उलेक नहीं कि 27 दिसंबर 1990 की गोली बारी में 16 रामभक्त कार सेवकों की मौत हो गई थी जबकि कई अन्य इसमें घायल हो गए थे विश्वे हिंदू परिशत के दावे के अनुसार चत्ति सकार सेवक इस गोली बारी में मारे गए थे और तेवी सकार सेवक आज भी लापता है